चलिए, तो आप सबका स्वागत है theta gainers में फिर से, और आज हम बात करने वाले हैं iron fly के ऊपर। देखो, iron fly पे मैंने काफ़ी वीडियो पहले भी बनाई है, पर इस वीडियो में ये डिफरेंस होगा कि पहले ना देखो मैंने बेसिक की कभी कोई वीडियो नहीं बनाई, iron fly क्या होती है, किस बजट पे आप यूज कर सकते हो। ये वीडियो काफ़ी उन लोगों के लिए हेल्पफुल होगी जो लोग ना बेसिकली अभी अभी मार्केट में आए हैं या फिर 2020 के बाद आए हैं, जिन्हें ना अभी जस्ट ट्राई कर रहे हैं, मतलब उनके पास कैपिटल ऐसा 2 लाख है, 3 लाख है, 5 लाख है, वो लोग ट्राई कर रहे हैं, but they want safety also. ठीक है, तो मैं iron fly को यहाँ पे फुली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ओवरव्यू के लिए आप समझ लो, इसमें इंट्रो होगा पूरा अपने iron fly का ओवरव्यू, कब बना सकते हैं, मार्केट डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, क्या वॉलेटिलिटी होनी चाहिए, आप इसको तब बना सकते हो, एंट्री, एग्जिट और अंत में ऑफकोर्स एडजस्टमेंट्स। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब करो और चलो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखो iron fly को बेसिकली एक तरीके से तब यूज किया जाता है जब you want the highest credit. Highest credit कहाँ मिलता है? स्ट्रेडल में, मतलब एट the money का कॉल और एट the money का पुट। जब आप एट the money का कॉल और एट the money का पुट बेचते हो तो आपके पास एक स्ट्रेडल क्रिएट होता है। बट स्ट्रेडल कैसा होता है? स्ट्रेडल एक नेकेड अनडिफाइंड लॉस स्ट्रेटजी है, मतलब कि ये प्रॉफिट है बहुत ज्यादा, बट ये एट the money का प्रॉफिट है और यहां से यहां, मतलब ये जो ब्रेक इवन होगा पुट साइड का और ये कॉल साइड का, इसके बाद आपके पास अनडिफाइंड लॉस है। अनडिफाइंड लॉस अभी इस वक्त अगर आप एक बिगिनर हो आप नहीं झेल सकते। ठीक है, तो सिंपली इस चीज को थोड़ा और सेफ बनाने के लिए हमने क्या किया कि जो iron fly वाला जो कॉन्सेप्ट आया है वो बेसिकली स्ट्रेडल के हेजेस से आया है। मतलब जैसे आयरन कॉन्डोर होता है, हम स्ट्रैंगल में हेजेस बाई करते हैं तो आयरन कॉन्डोर बनता है। यहाँ पे जब हम एक स्ट्रेडल पे हेजेस बाई कर देते हैं साइड से, तो वो एक iron fly बनती है जहां पे उसका रिस्क डिफाइंड हो जाता है। इसकी वजह से, डिफाइंड रिस्क की वजह से इसको काफी ज्यादा आजकल यूज किया जाता है एंड इसमें कम पैसे भी लगते हैं and you have a like safety कि मार्केट अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो गया, बहुत बड़ा गैप अप हो गया, तो आपके पास ना कोई ऐसा खास लॉस नहीं होता। ठीक है, तो ये चीज करने की वजह से, हेजेस बाई करने की वजह से इसका जो आपका मार्जिन होता है वो भी बहुत लो हो जाता है। एक iron fly डिप्लॉय करने के लिए I think 55,000 से लेके 60,000 तक, मतलब डिफरेंट डिफरेंट ब्रोकर्स में डिफरेंट डिफरेंट मार्जिन है, बट ये बहुत कम है। Almost it is nearly about 40% of main straddle. तो आपको यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड है वो भी बहुत अच्छा मिलता है और आपके डिप्लॉयड कैपिटल पे जो रिटर्न है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है as per the straddle. Straddle में क्या होता है, आपका काफ़ी बड़ा अमाउंट यूज होता है और उस हिसाब से आप रिस्क में भी बहुत रहते हो क्योंकि अनडिफाइंड है। ओके, तो चलो अभी मैं इसको क्रिएट करके बताता हूँ कि कैसे क्रिएट की जा सकती है। ओके, iron fly का ऐसा कोई बेसिक फंडा नहीं है कि आप वीकली ही बना सकते हो, मंथली ही बना सकते हो। आप iron fly किसी भी जगह कभी भी कहीं भी बना सकते हो। और एक बात, iron fly को बनाने के लिए जरूरी नहीं है मार्केट जहां एट the money पे चल रहा है आप उसी जगह पे बनाओ, it's not important. Okay, तो iron fly के लिए बेसिक फंडा बस इतना है कि जो कॉल होता है और जो पुट होता है वो दोनों सेम स्ट्राइक पे होते हैं, जिसकी वजह से आपके चार्ट में एक काफी ज्यादा हाई प्रीमियम वैल्यू इस ग्रीन एरिया में, ये एरिया जो आपका प्रॉफिट एरिया है वहां पे इकट्ठा होता है। उसके बाद आप इसके ब्रेक इवन में, मतलब जब आप इन दोनों को सेल कर दोगे, मान लो आपके कॉल की कीमत है 200 रुपए, आपके पुट की कीमत है 200 रुपए, और मार्केट अभी है यहाँ सेंटर में, you can say 18,000, अगर हम निफ्टी की बात करें कुछ भी, तो आपके पास टोटल जो क्रेडिट है आप उतना क्रेडिट इस मार्केट वैल्यू में ऐड करो और इस तरफ माइनस कर दो, तो जो भी वैल्यू आए आपको वो स्ट्राइक नियरेस्ट वैल्यू बाई कर लेनी है। जैसे यहां पे आया 18,400, तो बेसिकली आप 18,000 के कॉल और पुट आपने बेचे हैं, आप 18,400 का कॉल बाई करोगे और इस तरफ 17,600 का पुट बाई करोगे और आपका एक चार्ट आएगा जो कि कुछ ऐसा दिखेगा। ओके, इसका नॉर्मल रिस्क रिवार्ड अगर मैं आपको बोलूं, this is basically 1:1.5 या 1:1.8 के आसपास आएगा। नॉर्मली एक लॉट की अगर आप ट्रेड बनाओगे तो मोस्ट प्रोबेबली आपको 5 से 7 हज़ार का लॉस होता है, ठीक है। और यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो ये ऑलमोस्ट 11 से 14 हज़ार तक हो सकता है। ये मैं एक नॉर्मल वैल्यू बता रहा हूँ, this is respect to IV क्या चल रही है, विक्स क्या चल रही है उस टाइम पे। अगर बहुत लो वॉल्टिलिटी है तो आपको ये डिफरेंट बन सकता है क्योंकि प्रीमियम अच्छी नहीं होगी आपके पास, ठीक है। इस वक्त जनवरी का टाइम चल रहा है, यहाँ पे वॉल्टिलिटी थोड़ी सी हाई होती है, आईवी थोड़ी हाई होती है और प्रीमियम्स थोड़ी हाई होती है because of budget आने वाला है 1 तारीख को, तो उसकी वजह से भी <coughs> आपको यहाँ पे इसको क्रिएट करने में प्रॉब्लम हो सकती है। ऑफकोर्स ये वीडियो मैं थोड़ा पहले बना रहा हूँ तो हो सकता है टाइम इधर उधर हो सकता है, बट कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होगा। ओके, तो अब इस चीज को बना दिया हमने, ये चीज कैसे काम करेगी? Of course it's a sideways market strategy, it's a vega negative strategy, just like straddle, strangle. ये क्रेडिट स्प्रेड है और क्रेडिट स्ट्रेटजी में क्या होता है, आपको वॉल्टिलिटी डाउन जानी चाहिए, मतलब या तो फ्लैट रहे या तो डाउन जाए। इन दोनों सिनेरियो में आप एक बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाते हो, ठीक है। पर अगर आप इसको सही टाइम पे डालो, सही जगह पे डालो, आपने एनालिसिस किया हो चार्ट के थ्रू, तो ये एक बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है और आपको आपके डिप्लॉयड मार्जिन पे काफ़ी जल्दी आपको ये प्रॉफिट दे सकती है, ठीक है। तो चलो हम अभी इसको क्रिएट करके दिखाते हैं, उसके बाद मैं आपको इसका एडजस्टमेंट दिखाता हूँ, ठीक है। तो क्रिएट करने के लिए of course we'll go to Opstra, ठीक है, जो बहुत कॉमनली यूज्ड है, सबको पता होगा, ऐसा कुछ नई बात नहीं है इसमें। तो देखो मैंने क्या किया इसमें, इस जगह पे ये देखो यहाँ पे आपको ये नेगेटिव साइन दिख रहा है, ये वाला एरिया, ये नेगेटिव साइन है। बेसिकली मैंने एक एक लॉट सेल किया है, एक लॉट सेल किया है मैंने 25 जनवरी का 18,000 का पी, एक लॉट सेल किया है मैंने 18,000 का कॉल। इसकी कीमत है 243 रुपीज, इसकी कीमत है 186 रुपीज। अगर आपने सेम कॉल और पुट सेल किया, इसका बिल्कुल भी मीनिंग ये नहीं होता है कि दोनों की प्रीमियम सेम होगी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। ऑफकोर्स दोनों का डेल्टा बहुत ही सिमिलर होगा, जिसकी वजह से एक दूसरे को काफ़ी अच्छा संभालते हैं। हमें इसको रिस्क डिफाइंड बनाने के लिए अब हमें यहाँ पे हेजेस बाई करने पड़े। अब हेजेस कैसे बाई होंगे, वही सेम लॉजिक। ये कितने का है, 243 रुपीज का। ये कितने का है, 186 रुपीज का। सिंपल। 429 टोटल क्रेडिट है आपका। क्या है टोटल क्रेडिट, मतलब ये आपकी हाईएस्ट कमाई है। इसमें अगर आप लॉट साइज का इंटू कर दोगे तो ये आपका हाईएस्ट कमाई है यहाँ पे। और यहाँ पे आप सिंपल सी बात समझो, इसके जो हेजेस हमें बाई करने हैं वो कहाँ बाई करने पड़ेंगे, 400 पॉइंट्स अवे, मतलब 18,000 से 400 पॉइंट्स अबव अगर हम कॉल बाई करेंगे। ये यहाँ पे देखो 18,400 का कॉल हमने बाई किया है 400 पॉइंट अवे, और 17,600 का पुट हमने बाई किया है 400 पॉइंट डाउन। जैसे ही आप सेम एक्सपायरी के सेम लॉट साइज में ये बाई करोगे तो आपके पास एक क्लीन iron fly बनेगी, जो अभी मैंने आपको बताई थी बोर्ड पे कि ऐसी दिखेगी। सी this, आपके पास ये एक प्रॉफिट एरिया है पूरा का पूरा, ये आपका ब्रेक इवन है और ये आपका एक फिक्स लॉस है। आप इसकी अगर वो देखोगे कि रिस्क रिवॉर्ड कैसा है, देखो इसका 14,000 का आपके पास प्रॉफिट है, जो मैंने अभी बताया था कि रेंज ऐसी होती है, लगभग 6,000 का लॉस है, 1:2.5 का आपका रिस्क रिवॉर्ड है, 17,200 से लेके 18,380, मतलब 300 पॉइंट अप एंड डाउन का एक आपका ब्रेक इवन है। क्लियर? ये 38% आपको वो दिखा रहा है probability of profit. Iron fly की प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट सिमिलरली यही होती है, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास 33% से 41% के आसपास आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट होगी। ये लो है ऑफकोर्स, थोड़ी सी स्ट्रेडल से स्ट्रेडल थोड़ा 55 के आसपास होता है, बट ये सेफ भी है। अच्छी बात इसमें यह है कि आपको 5900 से ज़्यादा का लॉस कभी नहीं हो सकता। तो एज अ न्यू कमर आपकी एक सेफ्टी है कि 25 तारीख तक आपको 6000 से ज़्यादा का लॉस नहीं होगा। और इसका डिप्लॉयड कैपिटल अगर हम देखें लगभग 61,000, that's same जो मैंने अभी आपको बताया था, बिल्कुल सेम है आपके पास 61,000। अब ये क्रिएट करने के लिए देखो, ये क्रिएट करने के लिए आप इसको कई तरीके से क्रिएट कर सकते हो। कई तरीके मतलब पहला मेन आपको मैं बता दूं, एक हो गया वीकली बेसिस पे, ठीक है, दूसरा हो गया मंथली बेसिस पे, एंड तीसरा चार्ट बेसिस पे, ठीक है। वीकली we all know आपको same at the money buy करो, ठीक है, सेम जितना क्रेडिट है उससे दूर दूर बाई कर लो, आपकी एक iron fly बन जाएगी। मंथली में भी आप सेम कर सकते हो, आपकी एक iron fly बन जाएगी। चार्ट का मतलब मेरा क्या है? चार्ट का मतलब मेरा ये है कि आप अपने व्यू के हिसाब से भी ट्रेड बना सकते हो। व्यू के हिसाब से मतलब जस्ट लाइक कि इमेजिन अभी मार्केट मेरे लिए बेरिश है, मार्केट अभी बेरिश चल रही है और मार्केट इस जगह पे है इस वक्त, तो मुझे दिखता है मार्केट बेरिश है, तो मैं क्या करूंगा, जहां पे मार्केट है इस वक्त एट the money में, उसकी जगह पे कॉल और पुट सेल ना करके मैं क्या करूंगा, उससे थोड़ा नीचे करूंगा। मैं क्या करूंगा, जैसे मान लो अभी मार्केट 18,000 पे है, ठीक है, मुझे लगता है ये और गिरेगी, तो मैं इसी जगह पे अपना स्ट्रेडल क्यों रखूं, अगर ये और गिरेगी तो मैं ट्राई करता हूं कि अपना स्ट्रेडल में 17,800 पे रखूं। मैं 17,800 का कॉल एंड पुट सेल करूंगा और उसके बाद as per the received credit मैं उसके हेजेस बाई करूंगा। इससे क्या होगा, मेरा जो ये मेन ग्रीन एरिया है ये थोड़ा सा मार्केट से नीचे बनेगा, मार्केट नीचे की तरफ आएगी तो मुझे अच्छा प्रॉफिट होगा। Of course it's a probability, पर अगर मेरा व्यू सही है तो मैं एक बहुत अच्छी ट्रेड बना सकता हूं जिसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। ठीक है, चलो I think हमने इसमें ओवरव्यू जान लिया, iron fly क्या होती है, कैसे डिप्लॉय होती है, कितना पैसा लगता है, रिस्क रिवॉर्ड क्या है, एवरीथिंग। ठीक है, मेन बात यहाँ पे आती है एंट्री कब करना है। एंट्री और एग्जिट बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड then उसके बाद एडजस्टमेंट। देखो एंट्री के लिए बेस्ट मेरे हिसाब से ऑप्शन ये है कि आप एक मतलब क्या बोलते हैं, एक हायर प्रीमियम स्ट्राइक्स या हायर प्रीमियम डेज पे एंट्री करो, ज़्यादा बेटर है। जैसे कि या तो आप थर्सडे के दिन एंट्री करो या तो फ्राइडे के दिन, if you are doing weekly, okay, क्योंकि आपको थर्सडे और फ्राइडे के दिन ही अच्छी प्रीमियम मिलेगी, वरना थीटा डीके वीकेंड पे काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा और मंडे तक आपके पास कोई प्रीमियम नहीं बचेगी। मंथली में अगर देखा जाए तो मंथली में आप ऑलमोस्ट 40 DT, 40 DT या उसके आसपास डिप्लॉय कर सकते हो। DT मतलब डेज टू एक्सपायरी, मतलब जैसे आपको फरवरी या मार्च का डालना है तो आप 15-20 फरवरी को डाल सकते हो, सिंपल। तो 40 DT डालोगे आप, जितना लेट DT डालोगे, जैसे मंथली डालोगे तो आपकी ट्रेड ना बहुत स्लो होगी, आपको थीटा डीके में कुछ भी इतना प्रॉफिट नहीं होगा, आपकी trade slow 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 होती चली जाएगी, अंत में बहुत जल्दी प्रॉफिट होता है। वीकली में क्या है, थीटा का आपको फायदा है तो उसकी वजह से उसका डीके जल्दी होता है। तो मतलब अगर मार्केट ने यहाँ पे 2 दिन भी बिता दिए इस रेंज के अंदर, तो हो सकता है आपके डिप्लॉयड कैपिटल 61,000 का आपको ऑलमोस्ट 1% विद इन 2 डेज मिल गया हो, क्योंकि यहाँ पे थीटा डीके फास्ट है। मंथली में हो सकता है कि आपको थीटा डीके स्लो मिले और आपको जल्दी प्रॉफिट ना हो, तो इसीलिए लोग आजकल वीकली एक्सपायरी में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आने लगी है, लोग मंथली को भूलते जा रहे हैं क्योंकि लोगों को जल्दी पैसा चाहिए। ओके, बट ऑफकोर्स आपको मंथली में संभालने का टाइम ज़्यादा मिलेगा, वीकली में हो सकता है जल्दी रिएक्शन और जल्दी मतलब जो लो ब्रेक इवन पॉइंट से बहुत पास में भी प्रीमियम छोटी होगी तो आप इसमें जल्दी फेल भी होते हो, आपको इसमें एडजस्टमेंट का टाइम बहुत जल्दी मिलता है। ठीक है, टाइमिंग से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप 9:30 से 3:30 कभी भी डाल सकते हो, बट इन दिनों पे डालोगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा अच्छा ट्रेड मिलेगा।
ओके, चलो अब बात करते हैं कि हम इस चीज को एडजस्ट कैसे कर सकते हैं। एडजस्ट बोले तो कि अगर आपकी जो ट्रेड है वो ये ब्रेक इवन और ये ब्रेक इवन इसके बाहर चली जाए। देखो सबसे पहला एक चीज याद रखना, ये एक iron fly है, स्ट्रेडल है, ऊपर से हेज्ड है, तो इसमें घबराने जैसी तो कोई बात नहीं। देखो क्या होगा, आपके 6000 रुपए जाएंगे। क्या 6000 आज के आज चले जाएंगे अगर आपने ट्रेड डाली और मार्केट अगर यहाँ से इस जगह बिल्कुल यहाँ 18,800 पे, मतलब 800 पॉइंट भी मूव कर गई ना एक दिन में, तब भी डायरेक्ट 6000 नहीं होंगे वो। इसका मतलब है you are very safe, ठीक है। मार्केट 800 पॉइंट एक बार में ऐसे मूव नहीं करने वाली, बहुत अचानक साल में एक बार की बात है, बाकी टाइम पे ऐसा नहीं होगा। तो इसका मतलब है आपको डायरेक्ट लॉस एक बार में 2000 से ऊपर दिखना बहुत टफ बात है, ठीक है। दूसरा, आपको ट्राई ये करना है कि जब तक मार्केट आपके ब्रेक इवन पॉइंट्स के अंदर है, आप iron fly में कुछ भी नहीं करोगे। iron fly में कुछ भी करने की जरूरत भी नहीं है, because you are very safe, ठीक है। तो इसमें एडजस्टमेंट की जरूरत पड़ती कब है? इसमें एडजस्टमेंट की जरूरत तब पड़ेगी जब आपका जो मार्केट है, मार्केट का जो प्राइस है वो आपके ब्रेक इवन के बाहर जाने लगेगा। अगर वो इस जगह पे ब्रेक इवन के बाहर, मतलब you can say 17,720 के नीचे गया या फिर 18,280 के ऊपर गया, इन दोनों सिनेरियो में ही आपको रिएक्ट करना है। सिंपली सबसे सिंपल फॉर्म होता है, सबसे सिंपल फॉर्म कि अगर मार्केट इसके नीचे गया है तो सिंपल से एक चीज समझो कि इसके ऊपर अगर वो वापस आया तो आपके पास ये बीच का एरिया का जो प्रॉफिट है ना, जो स्ट्रेडल आपको बहुत तेजी से बचाएगा। तो अगर मार्केट पलट के ऊपर को आई तो आप बहुत सेफ हो। तो लोग क्या करते हैं, इसके नीचे जाते ही ये जो अपोजिट साइड का कॉल है, break even call, that is basically 18,200 या 18,300, इसको सेल कर देते हैं। कितना? वन लॉट। ये अब डिपेंड करता है आपने कितना लेट सेल किया। अगर मान लो आपने थर्सडे के दिन ही सेल किया या वेडनेसडे के दिन सेल किया, इन दोनों की कीमत खाक बराबर होगी, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बट अगर ये चीज़ की नौबत आपको ट्रेड डालने के एक या दो दिन में पड़ गई तो हो सकता है इनकी कीमत ठीक ठाक हो, आपको 25 रुपए के आसपास मिल जाए, 25 से 30 रुपए के आसपास। तो एक लॉट अगर आप बेचोगे तो लगभग आपके 2000, 1500 से 2000 रुपए इस साइड कम हो जाएंगे। आपने यहाँ से सेल किया तो समझ लो आपका लॉस यहाँ पे जो 6000 है वो घट के 4000 रुपये बचेगा। ओके, और आपकी ट्रेड कैसी बन जाएगी? आपकी ट्रेड सिंपल ऐसी दिखने लगेगी, समथिंग लाइक this. क्योंकि क्या हुआ है, अब ये iron fly से something like ratio spread convert हो गया है, क्योंकि आपने दो कॉल बेच दिए हैं, दो कॉल बेचे हैं और एक ही कॉल बाई है। इसकी वजह से यहाँ पे आपको एक कॉल साइड में शार्प लॉस है, क्योंकि वहां पे फुली हेज्ड नहीं हो आप, और पुट साइड में आप फुली हेज्ड हो और ऊपर से कॉल साइड से सेल किया है तो आपका लॉस भी कम हो गया है। सिमिलरली मार्केट अगर और नीचे आती है और नीचे, तो आप थोड़ा और पास में आके सेल कर दोगे, जैसे 1800 सेल कर दोगे, फिर 18,050 भी कर सकते हो, 18,000 पे भी दो सेल कर सकते हो, तब भी वो रेशियो स्प्रेड होगा। पर don't cross 18,000, मतलब जो आपका कॉल और पुट सेल है ना उसके अंदर मत आओ, वरना क्या होगा, आपकी ट्रेड वापस से शार्प एरिया से फ्लैट एरिया में कन्वर्ट होने लगेगी, क्योंकि कॉल अंदर की तरफ जा रहा है। और इसकी वजह से अगर मार्केट बाउंस बैक कर गई और अभी दिन बाकी है आपकी एक्सपायरी में, तो हो सकता है आपको वीगा की वजह से, डेल्टा की वजह से बहुत तकलीफ हो और आप लॉस कर सकते हो। तो इसीलिए सबसे पहला एडजस्टमेंट तो है क्लीन सेलअप, मतलब जिधर को मार्केट जा रही है उसको सिंपल सेल करो, जितना लॉस कवर कर सकते हो कवर करो, क्योंकि है ही ये 6,000, आप कवर करके अगर इसको 2,500 तक ले आए तो it's fine without risk, कोई दिक्कत नहीं। आपका व्यू फेल हो गया, मार्केट साइडवेज नहीं थी, it's fine. दूसरा ऑप्शन यहाँ पे ये आता है कि आप इसको बिल्कुल रिवर्स बाइंग के थ्रू भी कर सकते हो, सेलिंग के थ्रू भी कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं। एक वीडियो है, मैं आई बटन में वीडियो डालता हूँ, वो चीज़ देखो आप, उसमें आपको फुली इसका एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा इस iron fly का। चलो अब मैं इसको ना थोड़ा चार्ट वाइज समझाता हूँ कि आप चार्ट वाइज इसको एडजस्ट कैसे कर सकते हो। ठीक है, समझो ध्यान से। आपने iron fly बनाई है, मार्केट कहीं भी है, मान लो इस जगह पे मार्केट है, आपने एक iron fly बनाई because you know market trendy था, ट्रेंडी होने के बाद यहाँ पे अब साइडवेज हो गया है। अब आपने एक iron fly बना दी क्योंकि आपको लगता है मार्केट इसके और इसके बीच में रहेगा। This is simple method, simple thinking of a trader. अब मार्केट यहाँ पे रहेगा इन दोनों के बीच में। अब आप एक बात बताओ, अगर इन दोनों के बीच में रहेगा और आपका ब्रेक इवन भी एक्चुअली ये है, तो क्या आपको कुछ भी करने की जरूरत है? No, not at all. पर अब आप यहाँ पे क्या क्या ध्यान दे सकते हो, आप बी अ क्लेवर ट्रेडर। अब मार्केट में ये रहा देखो रेजिस्टेंस, जहां से मार्केट ने ब्रेकडाउन किया है, मार्केट ऊपर आए इस जगह पे, तो आप क्या कर सकते हो, गिरने के चांसेस ज़्यादा है ना। अगर स्मार्ट प्लेयर बनना है तो आप चार्ट की रीडिंग के साथ खेलोगे। मार्केट अगर ऊपर की तरफ गई है तो आप क्या कर सकते हो, आपने जो पुट का हेज बाई किया है उसको क्लोज करो। ऑफकोर्स इस वक्त इसमें लॉस हो रहा होगा, बट जो हेज आपका 400 पॉइंट दूर है, 400 पॉइंट दूर मतलब 17,600, उसको 17,700 पे ले आओ। क्या होगा इससे? इससे ये होगा कि आपकी ट्रेड समथिंग लाइक this ऐसे दिखने लगेगी। आपका यहाँ पे लॉस होगा मे बी यही 6000 से बढ़ के 6500 हो जाएगा, पर यहाँ पे आपका लॉस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल या फिर 3000 रुपए के आसपास बचेगा। जो मैं बोल रहा हूँ इस चीज़ को परफॉर्म कर करके देखना, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। अब इस जगह से अगर मार्केट गिरी भी यहाँ तक, तो अब आप ध्यान से देखो, ये रहा मार्केट, मार्केट यहाँ से गिरी भी ऊपर आने के बाद, तो यहाँ पे आपको नीचे कोई लॉस नहीं है और ये तो अभी भी साइडवेज एरिया ही है। तो आपने चार्ट को प्ले करते हुए अपनी ट्रेड को ज़्यादा सेफर बनाया। मार्केट यहाँ आ गई, इसके बाद नीचे, अब मान लो यहाँ पे साइडवेज गेम खेल रही है, गेम खेल रही है, गेम खेल रही है, अगर ऊपर गई तो माशाअल्लाह आपके पास क्या है, स्ट्रेडल, आपको बहुत प्रॉफिट होगा। अगर ऊपर नहीं गई और यहाँ से ब्रेक की तो आपको बस सिंपली वही मेथड अपनाना है जो इससे पहले हमने बात की, सेल करो कॉल बिंदास, क्योंकि मार्केट अब क्या हो चुकी है, मार्केट अब यहाँ से बेरिश हो चुकी है। तो आप सिंपली यहाँ पे और कॉल्स बेच सकते हो एग्रेसिवली, कहाँ तक, ये बेच सकते हो, ये बेच सकते हो, इन दोनों कॉल को बेच सकते हो, और आप इंट्राडे में भी ये कॉल बेच सकते हो अगर आपको ये दिख जाए जब ये हो रहा है। तो सिंपली आप एक जगह डिसाइड करो, this is sideways area, market जब तक इसके अंदर है I will play by price action intraday wise, मैं अपनी ट्रेड को थोड़ा सुधारने का ट्राई करूंगा। मार्केट अगर मेरे हिसाब से बिहेव करेगी as per my views, I will take out the best money. Okay, और मुझे लगता है this is enough, एक बेसिक फंडे के लिए this is enough. इसके अलावा अगर iron fly का आपको कोई भी एडजस्टमेंट वाइज, मैंने बहुत ही बेहतर adjustment, almost you can see iron fly में मैंने 3-4 वीडियो बनाए हैं और 3-4 वीडियो को मिला के ऑलमोस्ट 1 मिलियन व्यूज होंगे, बहुत कमेंट बहुत लाइक है। आप जाके वीडियोज देखो, उसमें मैंने हर तरीके का एडजस्टमेंट बताया है जो iron fly में किया जा सकता है, वो भी लाइव एकदम कर करके दिखाया मैंने। तो आई बटन में आपको वीडियो मिलेगा, आप उसको देखो और आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। बेसिक के तौर पे this is enough for a person who is beginning with a lower money, a low capital, 2-3 lakhs। आप ट्राई आउट करो, आपको ये बहुत अच्छी लगेगी और आपका कैपिटल ड्रॉ डाउन नहीं आएगा। क्या होता है मेनली सीखते टाइम, अगर आपके पास मान लो 2 लाख रुपए आपने अपने पापा से लिए हैं और सीखते वक्त ही वो 2 लाख खो दिए, तो ना आपके पापा को आपके ऊपर ट्रस्ट है ना आपको खुद के ऊपर है, आप ना वो पैसे वापस से इन्वेस्ट कर पाओगे। तो इससे बेटर होता है कि कुछ ऐसा करो जिसमें पैसे जाए ना और आपको सीखने का भी मिले। इसमें पैसे धीरे धीरे जाएंगे, 1000 2000, अगर आप 10 बार लगातार गलत भी हो गए तो 20,000 रुपये, पर आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि मैं बर्बाद हो रहा हूँ। वरना आप नेकेड स्ट्रैंगल, नेकेड स्ट्रेडल अगर आपने किए और आप बिगिनर हो तो आपके लिए काफ़ी हद तक हर्ट कर सकता है आपको कैपिटल वाइज, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बिगिनिंग में बहुत हेल्प करेगी, ओके। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ऑफकोर्स आप लोग लाइक कर सकते हो। इंट्राडे में इंटरेस्ट हो तो वो लोग लाइव में इंट्राडे फॉलो करने के लिए theta gainers को टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चलो tata, bye bye, thank you.